दोस्तों, power plant, rolling mill, block mill, tube mill, DRI, SMS, CCM, कोई भी electrical डिपार्टमेंट में अगर आप काम करते हैं तो देखिएगा हर टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाता हूं और जितना हो सके मैं आप लोगों का हेल्प करता हूं। इसके साथ मैं जॉब का ऑफर के बारे में भी बताता हूं, मेरा जो व्हाट्सएप ग्रुप है उस पर भी शेयर करता हूं और जो टेलीग्राम चैनल है उस पर भी मैं शेयर करता हूं। और मैं आप लोगों को क्या बताया हूं कि अगर मैं कोई कंपनी में जॉब कर रहा हूं और आप लोग क्या पूछते थे कि अगर आपके पास काम का ऑफर है तो हम लोगों को बताइए, हम लोग भी इंटरव्यू देंगे और जॉब में ज्वाइनिंग करेंगे। तो दोस्तों, मैं तो अभी जो कंपनी में काम कर रहा हूँ उसका ऑफर भी मैं आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप में ऑलरेडी दिया हूँ। अगर आप चाहे पावर प्लांट में हो, डीआरआई में हो या रोलिंग मिल में हो, उससे कोई दिक्कत नहीं है। जो कंपनी में मैं काम करता हूँ हर डिपार्ट अलग-अलग है। अगर उसी कंपनी में आपको जॉब करना है तो आपको क्या करना है, आपका जो अपना बायोडाटा है वो हमारा जो ये व्हाट्सअप नंबर है इसमें आपको सेंड करना है। इसके बाद ये जो बायोडाटा है ये मैं आगे फॉरवर्ड करूँगा। उसके बाद जब आपके पास कॉल जाएगा तो आपको electrical का इंटरव्यू देने के लिए आना है, क्योंकि जो आपका इंटरव्यू होगा उसी के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करता है कि आपको पेमेंट कितना मिलेगा, आपका नॉलेज कितना है, आपका एक्सपीरियंस कितना है। तो ज़्यादातर देखिएगा ज़्यादा एक्सपीरियंस रहता है तो जल्दी सिलेक्शन हो जाता है अगर आप अच्छा से इंटरव्यू दिए हैं। लेकिन ऐसा भी होता है कि आप दिखा रहे हैं 10 साल का एक्सपीरियंस या 15 साल का एक्सपीरियंस और अगर एक क्वेश्चन पूछा है तो उसका प्रॉपर तरीके से जवाब नहीं दे पा रहे हैं, उस टाइम क्या होगा, आपका सिलेक्शन नहीं होगा। जैसे मैं खुद एसएमएस डिपार्टमेंट में काम करता हूं और एसएमएस का ही एक एग्जाम्पल देकर आप लोगों को समझाऊंगा। लेकिन अगर आप कोई भी power plant, DRI, SMS कोई भी डिपार्टमेंट में काम करते हैं तो आप हमको बायोडाटा सेंड कर सकते हैं। अभी चाहे आपका 10 साल का एक्सपीरियंस हो या 15 साल का एक्सपीरियंस हो, जो आप बायोडाटा सेंड किए हैं तो जिस हिसाब से आप बायोडाटा बनाए हैं, आपको एक चीज़ गौर करना है कि बायोडाटा में मैं जो जो लिखा हूँ उसी के ऊपर क्वेश्चन पूछेगा। जैसे चाहे इलेक्ट्रीशियन हो या मान लीजिए कि electrical का फोरमैन हो, चाहे कोई भी हो, तो जो क्वेश्चन पूछा है उसका प्रॉपर तरीके से आंसर देना है। मैं एक दो क्वेश्चन के बारे में आप लोगों को बताऊंगा, तब आप कोई भी डिपार्टमेंट में काम करते हैं आपको क्लीन समझ में आ जाएगा। जैसे मैं एक कॉमन क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा, इसको ऊपर देखिएगा, मैं 6 से 7 महीना पहले ही वीडियो बनाया था।
Eot crane, जिसको हम लोग इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन बोलते हैं। तो आपसे क्या क्वेश्चन पूछा है कि इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन में कौन कौन सा लिमिट स्विच रहता है। तो ऑलरेडी आप बायोडाटा में लिखे हैं कि मैं एसएमएस में काम भी किया हूँ और इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन का काम जानता हूँ। तो जो क्वेश्चन आपसे पूछा है कि इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन में कौन कौन सा लिमिट स्विच रहता है, तो लिमिट स्विच का नाम भी आपको बताना है और लिमिट स्विच का काम के बारे में भी बताना है कि कौन सा लिमिट स्विच का क्या काम है। ऑलरेडी मैं जो वीडियो बना के आप लोगों को समझाया था, मैं आप लोगों को क्या बताया था कि जो इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन रहता है इसमें आपका ग्रेविटी लिमिट स्विच रहता है, दो नंबर में रहता है रोटरी लिमिट स्विच, तीन नंबर में रहता है लीवर टाइप लिमिट स्विच। तो ये जो तीनों लिमिट स्विच है इसके बारे में आपको बताना है। ऐसा नहीं बताना है कि मैं जहाँ पे ड्यूटी कर रहा था वहाँ एलटी में लिमिट स्विच था ही नहीं, सिटी में था ही नहीं, अगर था तो वो सब वगैरह सब बाईपास था, खोल खाल के फेंक दिया। ये एकदम बिल्कुल भी आपको नहीं बताना है। अगर मान लीजिए कि मेरा वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखे हैं तो आपको आंसर देने में कुछ भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ देखिएगा एकदम क्लीन आप लोगों को समझाता हूँ और शुरू से लेकर लास्ट तक आप लोगों को बता देता हूँ। जितना सारा फ्रेंड वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखता है उसको electrical interview देने में भी कुछ दिक्कत नहीं है और जॉब में ज्वाइनिंग भी हो जाता है। और जितना सारा फ्रेंड छोड़ छोड़ के वीडियो देखे हैं उसको हमेशा डाउट बना रहेगा। आप कितनों भी इंटरव्यू दीजिए सिलेक्शन होना बहुत ही मुश्किल है। अगर कोई अच्छा कंपनी होगा और अच्छा तरीका से इंटरव्यू हो जाएगा तो एकदम हंड्रेड परसेंट के इंटरव्यू में आप फेल हो जाइएगा। अभी मैं आप लोगों को किस तरह से बताया था कि इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन में ग्रेविटी लिमिट स्विच होता है, रोटरी लिमिट स्विच होता है और लीवर टाइप लिमिट स्विच होता है और एकदम रहता ही है। तो अभी ये जो लीवर टाइप लिमिट स्विच है तो ये हमारा किस में रहता है, लॉन्ग ट्रैवल में और क्रॉस ट्रैवल में रहता है, जिसको हम लोग एलटी बोलते हैं और सीटी बोलते हैं। और रोटरी लिमिट स्विच किस में रहता है, हमारा मेन होस्ट में रहता है और एक्सोलरी होस्ट में रहता है। और ग्रेविटी लिमिट स्विच किस में रहता है, मेन होस्ट में रहता है और एक्सोलरी होस्ट में रहता है। तो जिस तरह से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ सेम टू सेम कॉपी करके बताइएगा, तब आपका कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। देखिएगा जो भी मैं इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन का वीडियो बनाया था और ड्राइंग बना के भी मैं आप लोगों को समझाया था, लिमिट स्विच के भी, भी बारे में बताया था और लिमिट स्विच का नाम क्या है उसके बारे में भी बताया था। जब आप इंटरव्यू दे रहे हैं तो आपको बताने में कुछ भी दिक्कत नहीं है। एक छोटा सा क्वेश्चन है, इसका आंसर देने में उतना टेंशन भी बिल्कुल भी नहीं लेना है, एकदम सिंपल तरीके से आपको आंसर देना है। अभी ये जो ग्रेविटी लिमिट स्विच है ये आपका किसके साथ इंटरलॉक दिया हुआ रहता है ना, प्रोटेक्टिव पैनल के साथ इंटरलॉक दिया हुआ रहता है। अभी प्रोटेक्टिव पैनल में आपका एक मेन कॉन्ट्रैक्टर रहता है, तो मेन कॉन्ट्रैक्टर के साथ आपका इंटरलॉक दिया हुआ रहता है। और जब आपका ये प्रोडक्टिव पैनल का मेन कॉन्ट्रैक्टर बंद हो जाएगा तो उसके बाद आपका किसी भी तरह से इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन आपका नहीं चलेगा। और अभी चलेगा किस तरह से वो भी जानना है। जैसे हमारा रोटरी लिमिट स्विच है तो ये हमारा किस तरह से काम करता है, एक तरफ हमारा हॉस्ट रहता है, एक तरफ हमारा लोअर रहता है। तो जो आपका रोटरी लिमिट स्विच रहता है इसमें आपका दो गो एम्पुलर रहता है, एक आपका हॉस्ट साइड में काम करता है, एक आपका लोअर साइड में काम करता है। और मैं आप लोगों को क्या बताया हूँ कि एक आरिया साइड होता है, एक आपका हाबिस साइड होता है। तो हाबिस साइड पे भी आपका लिमिट स्विच लगा हुआ रहता है और आरिया साइड पे भी लिमिट स्विच लगा हुआ रहता है। लेकिन लिमिट स्विच को आपको सेटिंग किस तरह से करना है वो भी जानना ज़रूरी है। जो आपका लिमिट स्विच रहता है इसमें जो एम्पुलर रहता है इसमें आपका एक एलेंकी छोटा सा बोल्ट रहता है, किसी किसी में दूसरा बोल्ट रहता है। तो जिस हिसाब से आपको सेटिंग करना है, मतलब आपको पहले क्रेन को चला के देखना है और ड्राइवर जितना मैं बोलेगा सेटिंग करने के लिए, ड्राइवर का बात सुन के ही आपको लिमिट स्विच को सेटिंग करना है। क्योंकि क्रेन ड्राइवर जो रहता है वो अपना काम का सुविधा देखता है। आपको दो फीट में सेटिंग करने के लिए बोल रहा है या डेढ़ फीट में सेटिंग करने के लिए बोल रहा है, आपको तो सेटिंग करना है। सेटिंग करने के बाद एक बार चला के देखना भी है कि हमारा रोटरी लिमिट स्विच ठीक से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। उसके बाद जो आपका ग्रेविटी लिमिट स्विच है ये भी प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, एक बार चेक करके देखना है, तभी क्या होगा, परफेक्ट काम होगा। अभी जैसे आप लोग बताए हैं कि लीवर टाइप का जो लिमिट स्विच रहता है ये हम लोग देखे ही नहीं है। मैं जहाँ पे काम कर रहा था वहाँ पे था ही नहीं, मतलब जो एलटी और सीटी है इसमें कोई लिमिट स्विच था ही नहीं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोलना है, क्योंकि जब आपका कोई भी नया क्रेन रहेगा उसी क्रेन में देखिएगा एलटी में और सीटी में लिमिट स्विच आपका ज़रूर लगा हुआ रहता है। क्योंकि जो हम लोग लिमिट स्विच यूज कर रहे हैं ये हम लोगों का सेफ्टी का काम करता है। अगर आप electrical का इंटरव्यू में बोलिएगा कि लिमिट स्विच था ही नहीं, अगर लिमिट स्विच था उसको हम बाईपास करके खोल खाल के साइड करके हटा दिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोलना है। ये सब बोल के भी आपको कुछ भी फ़ायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि इसका इफेक्ट क्या आएगा कि आज ये लिमिट स्विच बाईपास किया है, कल क्या-क्या बाईपास करेगा कुछ पता नहीं है। इसीलिए क्या होगा कि आप तो काम इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन का किए हैं, लेकिन सामान का नाम भी जानना ज़रूरी है कि कौन सा लिमिट स्विच का नाम क्या है, कौन सा लिमिट स्विच किस तरह से काम करता है। जब तक प्रॉपर तरीका से नॉलेज नहीं बनाइएगा, कोई भी इंटरव्यू दीजिएगा और उसी टाइप से आंसर दीजिएगा एलटी में सिटी में लिमिट स्विच था ही नहीं, ऐसा बोलने का ऑप्शन कहाँ से आप लोगों को मिल जाता है ये हमको समझ में नहीं आता।
देखिएगा, जो इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन का मैं ड्राइंग बना के समझाया था, मैं एक एक पॉइंट टू पॉइंट, चाहे वीडियो मेरा आधा घंटा का बन जाए या 20 मिनट का बने, लेकिन हम शुरू से लेकर लास्ट तक आप लोगों को बताया हूँ। और ये भी मैं आप लोगों को बताया हूँ कि electrical interview का क्वेश्चन के बारे में क्या क्या क्वेश्चन पूछेगा, ऑलरेडी वीडियो बनाकर आप लोगों को समझाया हूँ। अभी रिसेंट में क्या क्या क्वेश्चन पूछेगा इसके बारे में भी मैं बताया था। अभी ये जो इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन है इसमें हमारा क्या क्या रहता है, इसमें मेन होस्ट है, एक्सुलरी होस्ट है, लॉन्ग ट्रैवल है, क्रॉस ट्रैवल है, जिसको हम लोग एल टी सी टी बोलते हैं। इसके साथ आपका एक रहता है मैग्नेट पैनल, ठीक है। तो मैग्नेट पैनल जो रहता है, तो मैग्नेट पैनल पे आपको क्या-क्या क्वेश्चन कर सकता है कि एक सिर्फ आप मैग्नेट पैनल का ड्राइंग बना के हमको समझाइए, या मेन होस्ट एल टी सी टी कोई भी एक पैनल का ड्राइंग बना के समझाइए। तो अगर आप काम किए हैं तो ड्राइंग बनाने में कुछ भी दिक्कत नहीं है, और ड्राइंग अगर बनाइएगा तो प्रॉपर तरीके से बनना भी चाहिए। अभी आप मैग्नेट पैनल का ड्राइंग बना के समझाए हैं और आपसे पूछ दिया कि हमारा एक 22 किलोवाट का जो मैग्नेट रहता है तो इसमें जो आपका ट्रांसफार्मर रहता है तो अनलोड में कितना एम्पियर लेता है। तो अगर आप बता रहे हैं चार एम्पियर, पाँच एम्पियर, दस एम्पियर, ये सब जो भी बता रही है अंदाज में बता रहे हैं। इसका मतलब है कि जो क्लैम्प मीटर है, क्लैम्प मीटर लेकर आप ट्रांसफार्मर का एम्पियर चेक बिना किए बता रहे हैं, क्योंकि एक 22 किलोवाट का जो मैग्नेट रहता है इसमें जो आपका ट्रांसफार्मर रहता है इसमें 1.5 एम्पियर लेता है। तो जैसे ही आप ये चार पाँच दस एम्पियर वाला आंसर दीजिएगा, जो आपका इंटरव्यू ले रहा है तुरंत समझ जाएगा कि आप बिना काम करके आए हैं। लेकिन आप क्रेन का बहुत अच्छा काम जानते हैं, हर जो भी फॉल्ट आता है उसको भी आप ठीक कर लेते हैं, आप अकेला शिफ्ट भी चलाते हैं, ये सब चीज़ मैं समझता हूँ। लेकिन जब आप कोई इंटरव्यू दीजिएगा उस टाइम इंटरव्यू इंटरव्यू का जैसा ही देना है, तभी क्या होगा सबको मालूम चलेगा जिसका मैं इंटरव्यू ले रहा हूँ ये प्रॉपर तरीके से काम भी जानता है और कौन सा सिस्टम में काम करना है इसका तरीका भी इसको मालूम है। तभी क्या होगा, यहाँ से जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा, चाहे आपसे मान लीजिए कि दो क्वेश्चन पूछा या दस क्वेश्चन पूछा, तो दस क्वेश्चन में से अगर आप आठ क्वेश्चन या छः क्वेश्चन का भी बढ़िया से आंसर दे देते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन जब आप बोलते हैं कि एल टी सी टी में लिमिट स्विच था ही नहीं, तब क्या होता है कि सिलेक्शन होने का कोई चांस नहीं रहता है। चाहे आप मेरे पास बायोडाटा सेंड करके जब आ रहे हैं तो मैं आप लोगों को क्या बताया हूँ कि एक बार कम से कम मेरा वीडियो देख लीजिएगा। अभी जैसे देखिएगा, चाहे सॉफ्ट स्टार्टर हो, स्टार्ट डेल्टा हो या डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर हो, इसका भी मैं ड्राइंग बना के भी समझाया हूँ, प्रैक्टिकल में किस तरह से करना है वो भी वीडियो बना के आप लोगों को समझाया हूँ। तो जब तक आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक नहीं देखिएगा ऐसे ही गलत आंसर मिलेगा। और जब तक आप एक बार अपने हाथ से प्रैक्टिकल में जो काम किए हैं, काम तो मान लीजिए कि एक साथ में हम लोग बीस आदमी काम कर रहे हैं, लेकिन कितना आदमी आपको प्रॉपर तरीके से समझा रहा है वो भी देखना है। 20 में से आपको सिर्फ एक गो या दो गो ही आपको अच्छा से समझा सकता है कि एक स्टार डेल्टा मोटर का कनेक्शन आपको किस तरह से करना है, एकदम स्टेप बाय स्टेप जिस तरह से मैं आप लोगों को समझाया हूँ। तो उसी टाइप से जब आप इंटरव्यू दे के समझाइएगा, और ये भी कभी भी नहीं पूछना है कि हमको पेमेंट कितना मिलेगा। अगर आप अपने से सोच लीजिएगा अगर हम अच्छा इंटरव्यू देंगे तो पेमेंट भी अच्छा मिलेगा, हमको हर फैसिलिटी मिलेगा। और मान लीजिएगा बहुत सा फ्रेंड है जो कॉन्ट्रैक्ट में ड्यूटी करता है, तो वो जब दूसरा जा कोई कंपनी में इंटरव्यू दे रहा है उस टाइम अगर अच्छा नॉलेज है तो आप आराम से इंटरव्यू दीजिए, कुछ भी दिक्कत नहीं है। और इंटरव्यू जब दीजिएगा ज़्यादा घबराना नहीं है क्या हड़बड़ करके पूरा स्पीड में आंसर दे दिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। दोस्तों जितना सारा मेरा यूट्यूब का फ्रेंड है जो भी डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, चाहे पावर प्लांट में हो, रोलिंग मिल में हो या ब्लॉक मिल में हो, तो मैं एक एग्जाम्पल देके आप लोगों को समझाया हूँ। अगर अलग-अलग डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं तो आपको भी पता है कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछेगा। जो जो चीज़ आप बायोडाटा में लिखिएगा उसी के बारे में आपसे पूछेगा, और अगर आप ठीक से आंसर नहीं दे पाए तब बहुत सा मुश्किल आ जाता है। और अगर आप गलत आंसर देते हैं तो सिलेक्शन होने का तो और कोई चांस नहीं है। और जैसे मैं आप लोगों को क्या बताया हूँ, चाहे आप कोई भी डिपार्टमेंट में काम कीजिए, जब आप हमको बायोडाटा सेंड कीजिएगा मैं आगे फॉरवर्ड कर दूंगा। जब आप इंटरव्यू देने के लिए आइएगा, जो जो डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, कोई डीआरआई में कर रहा है तो कोई पावर प्लांट में काम कर रहा है, तो उसका जो प्रैक्टिकल नॉलेज है वो आपके अंदर में होना चाहिए। काहे कि जब क्वेश्चन पूछेगा तो उसका आंसर भी आपको देना पड़ेगा। दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा, और आप लोग अपना अपना बायोडाटा भी सेंड कीजिएगा। और कब आप इंटरव्यू के लिए आ रहे हैं वो भी जब आपके पास कॉल जाएगा तो डेट आराम से पूछ लीजिएगा। मान लीजिए अगर आपको 19 तारीख को बुला रहा है या 20 तारीख को बुला रहा है तो 20 तारीख को ही आना है और इंटरव्यू अच्छा से देना है। और इंटरव्यू इतना अच्छा से देना है, मैं दोबारा रिपीट करके बोल रहा हूँ कि एक बार में सिलेक्शन हो जाए। उसके बाद जो पेमेंट का बात है, पेमेंट आपको अच्छा ही मिलेगा अगर आपको अच्छा इंटरव्यू होगा तो। दोस्तों जितना हो सके देखिएगा, मैं आप लोगों का हेल्प करता हूँ। और अभी के डेट में मैं हमेशा जॉब का ऑफर के बारे में भी बताता हूँ। अगर आपके पास प्रैक्टिकल नॉलेज है तब कुछ भी दिक्कत नहीं है। नमस्कार, जय हिंद।